आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मेरा पहला सेंटेंस है क्या हुआ, इसे इंग्लिश में बोलेंगे what happened. क्या होगा? What happened. Next है होता है। अगर हम किसी को बोलते हैं कि अक्सर यह होता है, it happens, इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे? It happens. Next वाला है आगे बढ़ो, इसे इंग्लिश में बोलेंगे मूव ऑन। क्या होगा? Move on. Next वाला है शोर मत मचाओ, don't make a noise. क्या होगा? Don't make a noise. अगला है यह देखने लायक है, इसे इंग्लिश में बोलेंगे it's worth watching. क्या होगा? It's worth watching. अगला सेंटेंस है बीच में मत बोलो, don't interrupt. क्या बोलेंगे? इंटरप्ट मत करो, don't interrupt, बीच में मत बोलो। नेक्स्ट है अपनी औकात में रहो, बी इन योर लिमिट. क्या होगा? Be in your limit. अगला है दिमाग शांत रखो, बी कूल माइंडेड। क्या होगा इंग्लिश में? Be cool minded. Next है उसने मुझसे बहस की, ही आर्ग्यूड विथ मी। क्या होगा? ही आर्ग्यू विथ मी। अगला है मुझे गाली मत दो, don't abuse मी। क्या होगा? Don't abuse me. अगला है मुझ पे गुस्सा मत करो, don't be mad at me. क्या होगा? Don't be mad at me. अगला है उस पे कड़ी नज़र रखो, keep a close eye on him. क्या होगा? Keep a close eye on him. Next है ध्यान से सुनो, इसे इंग्लिश में बोलेंगे लिसन केयरफुली। क्या होगा? Listen carefully. Next है हाँ मत कहना, don't say yes. क्या होगा? Don't say yes. Next है मैं तुम्हें बहुत झेल चुका हूँ, इसे इंग्लिश में बोलेंगे I have had enough of you. क्या होगा? I have had enough of you. अगला है यह मेरा फैसला है, इसे इंग्लिश में बोलेंगे it's my decision. क्या होगा? It's my decision. अगला है आपका इरादा क्या है, what are you to up. क्या होगा? What are you to up. तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो में कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।